हेलो दोस्तों, NEXT AIM पर आपका स्वागत है। आज है पाँच अगस्त 2020। आज के अंतर्गत पाँच अगस्त 2020 के काफ़ी इंपॉर्टेंट करंट अफेयरों को जानेंगे। इससे पहले कि हम अपने करंट अफेयर की शुरुआत करें, एक छोटा सा नोटिफिकेशन मैं आपके लिए देना चाहूँगा। यदि आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम चैनल पर जाइए और NEXT AIM को सर्च कीजिए और मेरे टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं। ठीक है, वहाँ पर आपको क्या की जाएगी, पीडीएफ उपलब्ध कराई जाएगी। चलिए दोस्तों, आपका ज़्यादा टाइम न लेते हुए आगे बढ़ते जानते हैं कि आज का पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन सा है। ठीक है, आज के पहले क्वेश्चन की बात करें तो हाल ही में बिहार के मुख्यमंत्री ने बिहार विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार चौधरी की पुस्तक का विमोचन किया है, उसका नाम क्या है? ठीक है, किसके द्वारा किया गया? बिहार के मुख्यमंत्री द्वारा बिहार के विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार चौधरी के पुस्तक का विमोचन किया है, उसका नाम क्या है? ठीक है, चार ऑप्शन दिए गए, इसके अंतर्गत ही क्या है इसका आंसर है। ऑप्शन ए है भारतीय संविधान, ऑप्शन बी है भारतीय अर्थव्यवस्था, ऑप्शन सी है सियासत की सदस्यता, ऑप्शन डी है भारत में बढ़ती बेरोजगारी। ठीक है, इसके अंतर्गत का इसका राइट आंसर कौन सा है? ऑप्शन सी, सियासत की सदस्यता। ठीक है, इसका सही आंसर क्या है? सियासत की सदस्यता। इस पुस्तक के अंतर्गत क्या किया जाएगा, इसमें उनके जो भी प्रिंट किया गया है उस पुस्तक में क्या है कि जो ये चौधरी जी हैं इनके विचारों की, कौन चौधरी जी? कुमार विजय कुमार चौधरी जी हैं, उनके विचारों तथा विभिन्न जो उनके महत्वपूर्ण मुद्दे और उनकी जीवन यात्रा में क्या है तीन दर्जन से अधिक लेखकों का इसके अंतर्गत संकलन किया गया। ठीक है, चलिए आपको समझ में आ गया होगा, आगे बढ़ते हैं। आगे का दूसरा क्वेश्चन कौन सा है? हाल ही में भारत के किस राज्य ने दो भाषा फार्मूला अपनाने की नीति को अपनाया है? ठीक है, इसमें उन्होंने क्या किया है कि भारत के किस राज्य ने, ठीक है, एजुकेशन सिस्टम में, ठीक है, किस सिस्टम में, एजुकेशन सिस्टम में दो भाषा फार्मूला अपनाने की नीति को अपनाया है, त्रिस्तरीय भाषा को नहीं, ठीक है, कितनी दो स्तरीय भाषा को ही। तो हमारे चार ऑप्शन इसके अंतर्गत दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है बिहार, दूसरा ऑप्शन है उड़ीसा, थर्ड ऑप्शन है उत्तराखंड, फोर्थ ऑप्शन है तमिलनाडु। तो इसके अंतर्गत का हमारा राइट आंसर कौन सा है? ऑप्शन डी। ठीक है, तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या होगी? चेन्नई होगी। ठीक है, ये साउथर्न कंट्री है। इसके अंतर्गत इन्होंने क्या किया कि एजुकेशन सिस्टम में हम त्रिस्तरीय तीन लैंग्वेज को नहीं लेंगे, केवल कितने स्तर को ही फॉर्मूला को अपनाएंगे, दो ही लैंग्वेज को अपनाएंगे। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ता है आगे का क्वेश्चन, हाल ही में भारत ने किस चैंपियनशिप से बाहर निकलने की घोषणा की है? क्या कह रहा है? हाल ही में भारत ने किस चैंपियनशिप से बाहर निकलने की घोषणा की है? इसके अंतर्गत चार इंपॉर्टेंट ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है महिला फुटबॉल चैंपियनशिप। पहला ऑप्शन क्या है? महिला फुटबॉल चैंपियनशिप। दूसरा है महिला स्क्वैश चैंपियनशिप। ऑप्शन सी है महिला बॉक्सिंग चैंपियनशिप। ऑप्शन डी है महिला टेनिस चैंपियनशिप। तो इसके अंतर्गत का सबसे राइट आंसर कौन सा है? Option B. ऑप्शन बी क्या है? महिला स्क्वैश चैंपियनशिप। तो इसका आयोजन कब किया जाएगा? पंद्रह से लेकर बीस दिसंबर तक। कब किया जाएगा? पंद्रह से लेकर बीस दिसंबर तक किया जाएगा। कहाँ पर किया जाएगा? मलेशिया की कैपिटल कुआलालंपुर पर। ठीक है, कहाँ पर स्थित किया जाएगा? मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर में। लेकिन इसके अंतर्गत में भारत ने इसको, इससे बाहर निकलने का रीज़न क्या बताया है कि जो खिलाड़ियों, इन्होंने कहा है कि जो खिलाड़ी हैं उनकी तैयारी कंप्लीट नहीं हुई है और समय का अभाव तथा मैच की तत्परता की कमी का हवाला देकर किया है, क्या किया है, इससे बाहर हुआ है। ठीक है, चलिए आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं आगे का क्वेश्चन, हाल ही में आकाशवाणी के महानिर्देशक किसे बनाए गए? ठीक है, आकाशवाणी केंद्र होता है, आकाशवाणी केंद्र के महानिर्देशक किसे बनाए गए हैं? इसके चार ऑप्शन दिया गया। पहला है मीरा जोशी, ऑप्शन बी है जयदीप भटनागर, ऑप्शन सी है अरविंद सिंह, ऑप्शन डी है बिमल जालान। ठीक है, चार ऑप्शन इसके अंतर्गत दिए गए हैं। तो हमारा राइट आंसर क्या है? Option B. ऑप्शन बी क्या है? जयदीप भटनागर। जयदीप भटनागर जी को क्या बनाया गया? आकाशवाणी के महानिर्देशक बनाए गए। इन्होंने किसकी जगह ली है? इन्होंने जो सुश्री ईरा जोशी जी हैं उनकी जगह लिया। किसकी जगह लिया है? ईरा जोशी जी की जगह ली, अपना स्थान लिया गया। ठीक है, चलिए आपको समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं आगे का क्वेश्चन, हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा नीति संवर्धन नीति व रक्षा उत्पादन का प्रारूप तैयार किया है? ठीक है, क्वेश्चन वापस रिपीट करते हैं। हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा नीति संवर्धन नीति व रक्षा उत्पादन का प्रारूप तैयार किया गया? चार ऑप्शन दिया गया। पहला है स्वास्थ्य मंत्रालय, दूसरा है शिक्षा मंत्रालय, ऑप्शन सी है वित्तीय मंत्रालय, ऑप्शन डी है रक्षा मंत्रालय। तो इसके अंतर्गत का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन डी। ठीक है, रक्षा मंत्रालय द्वारा क्या किया गया है? नीति संवर्धन नीति व रक्षा उत्पादन का प्रारूप तैयार किया गया है। ठीक है, इस नीति का उद्देश्य क्या है? अब उद्देश्य पर्पस की बात करें तो इसका इंपॉर्टेंट उद्देश्य जो है आत्मनिर्भर भारत योजना के तहत क्या करना है? रक्षा विनिर्माण में आत्मनिर्भर भी प्रदान करना है। ठीक है, इसका पहला लक्ष्य कब तक है? 2025 तक। ठीक है, चलिए आपको समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, आगे का क्वेश्चन कौन सा है? हाल ही में गुयाना के नए राष्ट्रपति कौन बने? ठीक है, गुयाना, गुयाना की अगर कैपिटल की बात करें तो क्या है? जॉर्जे टाउन। ठीक है, गुयाना की कैपिटल कहाँ पे? जॉर्जे टाउन है। और ये क्या है? अफ्रीकन कंट्री है। ठीक है, कौन सा है? अफ्रीकन कंट्री है। तो यहाँ पर अभी नए राष्ट्रपति बने हैं, उनका नाम क्या है? ऑप्शन ए की बात करें तो मार्क फिलिप्स, ऑप्शन बी है मोहम्मद इरफान अली, ऑप्शन सी है मोहम्मद ताहिर, ऑप्शन डी है हुसैन ताहिर। ठीक है, इसके अंतर्गत का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन बी मोहम्मद इरफान अली क्या बने हैं? गुयाना के नए राष्ट्रपति बने हैं। ये कौन सी अंतर्गत आता है? गुयाना अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के अंतर्गत आता है। ठीक है, अगर यहाँ के प्रधानमंत्री की बात करें तो कौन बने हैं? मार्क फिलिप्स। कौन बने हैं? मार्क फिलिप्स। यहाँ के क्या बने हैं? प्रधानमंत्री बने हैं। ठीक है, जो ये गुयाना के राष्ट्रपति बने हैं मोहम्मद इरफान अली, तो इसकी ये किस पार्टी से बिलोंग करने वाले हैं? पीपुल्स प्रोग्रेसिव पार्टी। ठीक है, क्या है? पीपुल प्रोग्रेसिव पार्टी के हैं। ठीक है, चलिए आपको समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं आगे का क्वेश्चन, हाल ही में विश्व स्तनपान दिवस कब मनाया जाएगा? ठीक है, हाल ही में विश्व स्तनपान दिवस कब मनाया जाएगा? ऑप्शन ए है एक से लेकर सात अगस्त, ऑप्शन बी है पाँच से लेकर दस अगस्त, ऑप्शन सी है बारह अगस्त, ऑप्शन डी है सात से लेकर दस अगस्त। तो इसके अंतर्गत का हमारा राइट आंसर क्या है? ऑप्शन ए। ठीक है, एक से लेकर सात अगस्त के बीच क्या मनाया जाएगा? विश्व स्तनपान दिवस मनाया जाएगा। अगर इसकी बात करें तो 2020 के जो स्तनपान दिवस है उसकी थीम क्या है? Support breast feeding for a healthier planet. ठीक है, क्या है, वापस मैं आपके लिए रिपीट कर देता हूँ, support breast feeding for a healthier planet. ठीक है, और ये क्या किया जाता है, प्रत्येक वर्ष एक से लेकर सात अगस्त के बीच मनाया जाता है। इसका उद्देश्य क्या है, स्तनपान के लाभों के बारे में जागरूक बढ़ाना। क्या है, स्तनपान के उद्देश्यों के जो है उद्देश्य स्तनपान के लाभों के बारे में क्या करना है, जागरूक करना है। ठीक है, और इसके अंतर्गत डॉक्टरों द्वारा क्या सुझाव दिया जाता है कि शिशु को कम से कम छः महीने तक क्या कराना चाहिए, स्तनपान भी कराना चाहिए। इसके अंतर्गत डॉक्टरों के द्वारा भी बताया गया है। चलिए आपको समझ में आ गया, आगे बढ़ते हैं। हाल ही में एच डी एफ सी के नए प्रमुख कौन बने? ठीक है, एच डी एफ सी के नए प्रमुख बने H D housing development financial corporation इसका फुल फॉर्म होता है। इसके नए प्रमुख कौन बने? ऑप्शन ए है शशिधर जगदीशन, ऑप्शन बी है आदित्य पुरी, ऑप्शन सी है उदित कुमार, ऑप्शन डी है जोगेंद्र नाथ। ठीक है, तो इसका राइट आंसर कौन सा है? Option A. ऑप्शन ए कौन सा है? शशिधर जगदीशन। ठीक है, शशिधर जगदीशन कौन बने? एच डी एफ सी के नए प्रमुख बने। एच डी एफ सी का फुल फॉर्म क्या होता है? Housing development financial corporation. ठीक है, क्या होता है? Housing development financial corporation. इसका काम क्या है? बैंकीय वित्तीय सेवा प्रदान करना। इसकी स्थापना कब की गई थी? अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में की गई थी। ठीक है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? महाराष्ट्र की कैपिटल मुंबई पर स्थित है। ठीक है, कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र पर है। ठीक है, चलिए आपको समझ में आ गया, आगे बढ़ता है आगे का क्वेश्चन। हाल ही में किस राज्य ने बुजुर्ग तथा दिव्यांगों के लिए घर में बैंक तथा पोस्ट ऑफिस से नकदी पहुंचाने की अनुमति देने का फैसला लिया है? चार ऑप्शन इसके अंतर्गत दिए हैं। ऑप्शन ए है उड़ीसा, ऑप्शन बी है बिहार, ऑप्शन सी उत्तराखंड, ऑप्शन डी है हिमाचल प्रदेश। तो इसका अंतर्गत राइट आंसर कौन सा है? ऑप्शन ए। ठीक है, ऑप्शन ए क्या है? उड़ीसा। उड़ीसा राज्य के द्वारा क्या किया जाएगा कि जो बुजुर्ग बुजुर्ग तथा जो क्या है दिव्यांग लोग हैं उनको ही घर पर क्या किया जाएगा, उनकी पेंशन जो भी रुपये उनकी रिक्वायरमेंट होगी रुपये संबंधी, तो उनको घर पर ही पहुँचाया जाएगा। इसमें क्या है कि एक कॉल पर ही इनकी इस रिक्वायरमेंट को पूरी की जाएगी। ठीक है, अगर वो उनका अकाउंट बैंक में है तो बैंक से अधिकारी आकर उनको पेमेंट करेंगे, अगर पोस्ट ऑफिस थ्रू है तो पोस्ट ऑफिस के अधिकारी आकर उनको क्या करेंगे, उनको पेमेंट देंगे। ठीक है, चलिए आपको समझ में आ गया। आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में किस देश ने पंद्रह सितंबर दो हज़ार बीस से टिकटॉक बंद करने का निर्णय लिया है? ठीक है, क्या कह रहा है कि पंद्रह सितंबर दो हज़ार बीस से टिकटॉक बंद करने का निर्णय लिया है। तो ऑप्शन ए है भारत, ऑप्शन बी है अमेरिका, ऑप्शन सी है रूस, ऑप्शन डी है ऑस्ट्रेलिया। तो इसके अंतर्गत का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन बी। राइट आंसर कौन सा है? अमेरिका। यूएसए के द्वारा क्या किया गया है? पंद्रह सितंबर 2020 से टिकटॉक बंद करने का निर्णय लिया गया है। इसका मुख्य उद्देश्य इसके अंतर्गत क्या है कि ये कहता है कि तीस परसेंट, अभी तो कितना है, तीस परसेंट खरीदने की बात चल रही है, ये कम्प्लीटली जो यूएसए की कंपनी है उसके द्वारा हंड्रेड परसेंट खरीदने की बात कह रहा है अभी इसको खरीदने का निर्णय किसके द्वारा लिया गया है? माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा, ठीक है, लेने का निर्णय भी लिया गया है। और टिकटॉक किसके द्वारा बनाई गई कंपनी है? बाइडांस की कंपनी है, ठीक है, किसकी कंपनी है? बाइडांस की कंपनी है, ठीक है। तब तक इसको बंद करने का इसलिए इन्होंने क्या किया, अपना निर्णय लिया है। चलिए आपको समझ में आ गया, आगे बढ़ते हैं। आगे का क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्या है ये? जुबिलेट जेनरिक लिमिटेड ने भारतीय बाज़ार में चार हज़ार सात सौ रुपये की प्रति सीसी की कीमत, ठीक है, यहाँ पे प्रति सीसी की कीमत पर किस ब्रांड के तहत कोविड नाइन्टीन ड्रग्स रेमडेसिविर लॉन्च किया है, ठीक है। क्वेश्चन आपके लिए वापस रिपीट करते हैं। इसमें कह रहा है कि जुबिलेट जेनरिक लिमिटेड ने भारतीय बाज़ार में चार हज़ार सात सौ की सीसी की कीमत पर किस ब्रांड के तहत कोविड नाइन्टीन ड्रग्स रेमडेसिविर लॉन्च किया। ऑप्शन ए है जे यू बी आई, इसका क्या है जूबी, ठीक है, इसका पहला अक्षर लिया गया है जुबी, जुबी I P, Jubi I Q, Jubi I R, Jubi I S. तो इसके अंतर्गत का राइट आंसर कौन सा है? ऑप्शन सी, जुबी I R क्या है, इस ब्रांड के अंतर्गत कोविड नाइन्टीन ड्रग्स रेमडेसिविर को क्या किया गया है, लॉन्च किया गया। इसकी प्राइस कितनी है? चार हज़ार सात सौ रुपये। क्या है? चार हज़ार सात सौ, ठीक है। चलिए आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, आगे का क्वेश्चन आज का लास्ट क्वेश्चन है और एग्जाम पर्सपेक्टिव से ये भी क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हाल ही में भारत में फिट इंडिया टॉप किसकी उपस्थिति में शुरू किया गया? क्या कह रहा है कि हाल ही में भारत में फिट इंडिया टॉप किसकी उपस्थिति में शुरू किया गया? ऑप्शन इसका दिया गया, पहला ऑप्शन है रमेश पोखरियाल निशंक, ऑप्शन बी है किरण रिजिजू, ऑप्शन डी है सी है डॉक्टर हर्षवर्धन, ऑप्शन डी है नितिन गडकरी, ठीक है। इसके अंतर्गत का राइट आंसर क्या है? ए और बी दोनों है, ठीक है। क्या है? ए और बी दोनों है। डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जो क्या है मानव संसाधन विकास मंत्री और क्या है किरण रिजिजू जो क्या है खेल मंत्री, दोनों की उपस्थिति में क्या किया गया है भारत में फिट इंडिया टॉप की क्या किया गया है, इसका आयोजन किया गया है, ठीक है। उम्मीद करूंगा दोस्तों आज का ये current affairs आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको मेरा ये current affairs अच्छा लगे तो आप इसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, मेरे इस चैनल NEXT AIM को सब्सक्राइब कीजिए।